मान लीजिए कोई अपनी बोट में एक फ़ैन रख देता है और इस फ़ैन की एयर का पुश का यूज़ करके अपनी ही बोट को आगे मूव करवाने की कोशिश करता है तो क्या वो इस बोट को इस डायरेक्शन में मूव करवा पाएगा? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर फिजिक्स का, के लॉज का यूज़ करके देते हैं और स्पेसिफिकली Center Of Mass का। अगर हम इस फ़ैन को नेगलेक्ट करें और remaining part of the boat पे विचार करें और इसका Center Of Mass कहाँ है ये पता करने की कोशिश करें तो हम ये देखेंगे कि इस मास्ट का जो Center Of Mass होगा वो इसके हेवियर वेट की तरफ होगा, मतलब कि थोड़ा सा नीचे की तरफ होगा, सेंटर से थोड़ा सा नीचे। और जो बची हुई बोट है इसका Center Of Mass यहाँ कहीं पर होगा। पंखे को छोड़ करके बाकी की बोट का Center Of Mass इन दोनों पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन पर सिचुएटेड होगा और थोड़ा सा हेवियर वेट जो कि यहाँ पर बोट का वेट होगा इसकी तरफ होगा। मान लीजिए यहाँ कहीं पर Center Of Mass होता है और इस पंखे का Center Of Mass मान लीजिए इस जगह पर है। तब जो दोनों का मिला करके पूरे सिस्टम का Center Of Mass है, पंखे और बोट का, वो इन दोनों लाइन, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन पर होगा और हेवियर वेट की तरफ होगा, मान लीजिए इस जगह पर। सो ये पूरे सिस्टम का Center Of Mass है। अब Newton's second law ये कहता है कि Center Of Mass तब तक मूव नहीं करेगा जब तक कि एक्सटर्नल फोर्स काम ना करे, और क्योंकि पंखे का मास्ट पर लगाया गया फोर्स इस पूरे सिस्टम का इंटरनल फोर्स है, इसलिए इस Center Of Mass को मूव नहीं करना चाहिए। तो अगर पंखा इसको पुश करेगा तो पंखे को भी थोड़ा पीछे आ जाना चाहिए ताकि Center Of Mass उसी जगह बना रहे। अगर बोट आगे जाएगी तो इस पंखे को थोड़ा पीछे आना चाहिए, so that center of mass remains at its place. लेकिन पंखा मूव नहीं कर सकता क्योंकि पंखा इस बोट से इस पॉइंट पर अटैच्ड है। तो होगा क्या कि पंखा इस मास्ट को पुश करेगा और पंखे पर जो पीछे की डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, रिएक्शन फोर्स, या यूँ कहें कि Center Of Mass को मूव नहीं करवाने के लिए पंखा जो पीछे मूव करेगा तो वो इस बोट से अटैच्ड होने के कारण पूरी बोट को पीछे ड्रैग करेगा। तो मास्ट पर आगे लगाया गया फोर्स और पंखे पर पीछे लगाया गया फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, जिससे Center Of Mass वहीं बना रहेगा, मतलब कि boat Move नहीं करेगी।